बात्रूम की पीली टाइलों को चंद टिप्स में चमकाईए दिखेंगी नई जैसी बात्रूम की टाइल्स पर लगे पीले दागों को हटाना मुश्किल होता है लेकिन कुछ घरेलू नुस्खों को आजमा कर आप इस तरह के दाग धबों को आसानी से हटा सकते हैं अक्सर आपने देखा होगा कि बात्रूम की टाइल्स पर पीले दाग पड़ जाते हैं जिन्हें साफ करना बहुत मुश्किल होता है ऐसे में जब घर में कोई महमान आ जाये तो महिलाओं को अक्सर शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है तो अगर आप भी इस तरह की समस्या से परेशान हैं और आपको समझ नहीं आ रहा है कि इन दागों को कैसे दूर करें तो यहां बताये गए टिप्स आपके काम आ सकते हैं आज हम आपको बताने जा रहे हैं बातरूम की टाइल्स पर लगे पीले दागों को हटाने के तरीकों के बारे में तो चलिए जानते हैं कि इन जिद्धी पीले दागों को कैसे हटाएं वाइट विनेगर यानी सिर्का किसी भी तरह के दाग धबों को हटाने के लिए सिर का बहतर आप्शन हो सकता है यहां किसी की किचन में रखा हुआ बिल जाता है इसके लिए पहले एक लीटर पानी में कुछ चम्मच सिर्के को अच्छे से मिक्स कर ले इसके बाद इस पानी से दागो पर ऋप्रक्र में और सपंज से खिसे कुछ देर बाद आप उसे पानी से धोलें आप देखेंगे कि आग दूर हो गया है निम्बू का रस दाग धबों को दूर करने के लिए बोहत इस इसके इस्तिमाल के लिए एक कप नीबू का रस लें अब इसमें दो चंपर्च नमत मिलाकर दाग लगे फर्ष पर याद टाइल्स पर लगा दे बेकिंग सोडे का इस्तिमाल यदि आप बाथरूम की टाइल्स पर लगे पीले दागों से परिशान है तो इसके लिए आप बेकिंग सोडे का इस्तिमाल कर सकते हैं इससे बाथरूम के कीटानों भी मर जाते हैं इसके लिए एक कटोरी में बेकिंग सोडा डाले और कुछ पानी डालकर एक घोल बना ले झाल झाल